राकेश जी और डॉक्टर सुरेंद्र कुमार मलिक हिंदी साहित्य के प्राध्यापक हैं।
हाँ।
मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट से आता हूँ और हमने बहुत रोमांटिक लिटरेचर और छायावाद की पढ़ाई की है।
जी। हम्म। हम्म।
तो हार्वेस्टिंग विलियम वर्ड्सवर्थ को हम पढ़ते थे, तो हमने देखा कि जब हम एक बाय एनुअल प्रोजेक्ट निकालते हैं तो बाय एनुअल जैसे साल में दो बार हमारी फसल की कटाई होती है, उसी तरीके से हम जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी कटाई इस न्यूज़लेटर में आपको देखने को मिलेगी।
हाँ। क्या बहुत
ये जो न्यूज़ लेटर है, ये हमारी जो रोज़ की बदलती हुई परिस्थितियाँ हैं, उनको संभाल के रखने का, उनको संदेश देने का बच्चों के पेरेंट्स को, और हमारी सारी जो हर रोज़ की गतिविधियाँ हैं उसमें विशेष रूप से हमारे विद्यार्थी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं।
नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं The Nation Times. और The Nation Times की टीम इस वक्त मौजूद है जाट कॉलेज में और जाट कॉलेज ने एक नई शुरुआत की है। और कहते हैं कि जब आपके हाथ में कोई ऐसा पत्र हो, ऐसा लेटर हो जिसमें महाविद्यालय की तमाम अचीवमेंट्स और अब तक की जो तमाम चीज़ें हैं वो नज़र आएँ, तो इससे बेहतर क्या हो सकता है। डॉक्टर परमिंदर जी ने एक तरह से शुरुआत की है अपने दूसरे सहयोगियों के साथ मिलकर। जानेंगे कि आखिर जहन में ये बात कब से थी और किस प्रकार से शुरू हुआ। परमिंदर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार
आ, बताएं किस प्रकार से ये शुरुआत हुई।
सर। ये कॉलेज का हमने एक न्यूज़लेटर लॉन्च किया है, पहली बार कॉलेज की तरफ से ये इनिशिएटिव लिया गया है।
और लगभग छः महीने पहले हमने इसके बारे में एक दिमाग में कंसेप्चुलाइज़ किया था कि मैगज़ीन को, कॉलेज मैगज़ीन जो पिछले पचास बावन साल से चल रही है, उसमें कुछ ऐसे पहलू थे जिनको हम जगह नहीं दे पाते थे, जो रचनात्मकता से जुड़े हुए थे।
हम्म। जी। हम्म।
तो हमने डिसाइड किया कि हम कॉलेज का अपना एक न्यूज़लेटर लॉन्च करते हैं। एक ऐसा न्यूज़लेटर जो हमारे विज़न को दिखा सके, जिसकी एक वाइडर पब्लिसिटी हो, हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें हमारे स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स की फैमिलीज़ हैं, हमारे कॉलेज का टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ है, उनको हम सिलसिलेवार तरीके से पोर्ट्रे कर सकें कि हम किस तरीके का काम कर रहे हैं और किस तरीके की प्रोडक्टिविटी कॉलेज लेकर आ रहा है।
हम्म। जी। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
स्पेशली ये चीज़ दो तीन साल पहले हमारे दिमाग में हमने ये घर किया था कि हमें इस बारे में सोचना चाहिए, जब कॉलेज ने अपने पचास साल पूरे किए थे।
जी। हम्म।
जब 1967 में कॉलेज की इंसेप्शन हुई, उस टाइम पर अलग तरह की परिस्थितियाँ थी। अब एक जब नया समाज हमारे सामने उभर कर आ रहा है, उस समाज की ज़रूरतें अलग हैं, नए विद्यार्थी हमारे पास प्रवेश लेते हैं कॉलेज में, तो उनकी ज़रूरतें अलग हैं।
हम्म।
तो किस तरीके से उनको एंगेज किया जाए कॉलेज की एक्टिविटीज़ में, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने अपने आप को नए तरीके से रीइन्वेंट करने की कोशिश की है और ये न्यूज़लेटर उसका उस उसको एक जगह देता है।
जी। हम्म। जी। अ, सहयोगी के तौर पर अ, सर आप भी रहे हैं और हम ये कहना चाहेंगे कि भाई बड़ी ही खूबसूरत अ, एक चीज़ है, एक तरह का प्रयास कहा जा सकता है। आपका सहयोग किस प्रकार से रहा, आप क्या कुछ कहें?
नमस्कार, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो न्यूज़ लेटर है, ये हमारी जो रोज़ की बदलती हुई परिस्थितियाँ हैं, उनको संभाल के रखने का, उनको संदेश देने का बच्चों के पेरेंट्स को, और हमारी सारी जो हर रोज़ की गतिविधियाँ हैं, उसमें विशेष रूप से हमारे विद्यार्थी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो वो सारी चीज़ें हमारे कॉलेज के कैंपस से और पूरे आसपास के पड़ोस के वातावरण में जाएं, क्योंकि ये जो समय है ये सूचना का समय है और सूचना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण योगदान देती है चीज़ों को संभालने में, उनको प्रसारित करने में, उनका उनको व्यापक रूप से फैलाने में।
हम्म।
तो उन्हीं सारे उद्देश्यों को लेकर के हम इस निर्णय पर पहुँचे कि कॉलेज का एक न्यूज़ लेटर हो।
ठीक। बिल्कुल, बिल्कुल। डॉक्टर परविंदर साहब, ये जो इसका शीर्षक है ये भी बड़ा अट्रैक्ट करता है। आ, कैसे चुनाव हुआ इसका और इसके पीछे क्या राज है?
अ, सर मैं अ, भी और सुरेंद्र मलिक सर भी और राकेश जी, हम तीनों, ये एक संयोग है अपने आप में कि हम तीनों साहित्य के विद्यार्थी रहे हैं।
जी।
राकेश जी और डॉक्टर सुरेंद्र कुमार मलिक हिंदी साहित्य के प्राध्यापक हैं।
हाँ।
मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट से आता हूँ और हमने बहुत रोमांटिक लिटरेचर और छायावाद की पढ़ाई की है।
जी। हम्म। हम्म।
तो हार्वेस्टिंग विलियम वर्ड्सवर्थ को हम पढ़ते थे, तो हमने देखा कि जब हम एक बाय एनुअल प्रोजेक्ट निकालते हैं तो बाय एनुअल जैसे साल में दो बार हमारी फसल की कटाई होती है, उसी तरीके से हम जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी कटाई इस न्यूज़लेटर में आपको देखने को मिलेगी।
हाँ। क्या बात, बहुत सुंदर।
तो उसको हमने जैसे एक किसान अपनी फसल को सहेजता है, उसको उस, उसका पालन पोषण करता है और फाइनली उसको एक सेफली अपने स्टोर में स्टोर करता है, उसी तरीके से हमने अपने यहाँ की जो प्रोड्यूस होगा हमारा, जो हम प्रोडक्टिविटी जो लेकर आएंगे, उसको इस छः महीने के आधार पर हर हर छठे महीने इस न्यूज़लेटर के अंदर हम स्टोर करने की कोशिश करेंगे।
हम्म। हम्म। जी, जी। हाँ। हाँ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
और और, और एक और जो चीज़ दिमाग में थी कि हर हार्वेस्ट के बाद एक एक रीबर्थ होता है।
हम्म।
हमारे जो पुराने मिथक हैं, मिथ्स की जब हम स्टडी करते हैं तो देखते हैं कि कोई भी न्यूनेस या रेजरेक्शन होती है, वो चाहे हमारा गणपति विसर्जन है, चाहे दुर्गा विसर्जन है, जब तक एक बार आप उसको विसर्जित नहीं करते, आप नई शुरुआत, हम कहते हैं कि अगले बरस लौट कर फिर आना।
जी। हम्म। जी, जी।
तो ये इस साइकिल को बनाए रखने का भी एक प्रयास है।
हाँ।
इसलिए हार्वेस्ट हीप जो था हमारे लिए टाइटल बहुत इंपॉर्टेंट था। उसमें हमारी साहित्य की जो रुचि है वो भी झलकती है और उसके अलावा जो ये इसकी लॉन्गेविटी के बारे में जो हमने सोचा है वो उसको भी मेंटेन रखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। बहुत शुक्रिया आप दोनों का।
Thank thank you so much.
जिस प्रकार का ये प्रयास है, आ, मैं बार बार ये कहता हूँ कि जाट महाविद्यालय में इस तरह के नए नए प्रयास होते रहते हैं और विशेष रूप से जब विद्यार्थियों को इस तरह का वातावरण मिलता है तो कहीं ना कहीं उनका चहुमुखी विकास होता हुआ साफ तौर से नज़र आता है। तो ये जो न्यूज़ लेटर है ये साफ तौर से इसी दिशा की तरफ संकेत करता है। अभी ये शुरुआत है और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, हर छः महीने बाद इसमें कुछ नया बदलाव आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो इस न्यूज़ लेटर को आप ज़रूर पढ़ें, देखें कि आखिर जाट महाविद्यालय किस प्रकार से बदल रहा है, किस प्रकार से शिखर की ओर पहुंच रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। लगातार बने रहिए the nation times के साथ।